आउजू बिल्लाही में शॉयत वानित वाचीम बिस्मिल्लाहित उख्मान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मौसीन रसा और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूरेंट सपोर्ट सर्विसिव योट्यू चैनल दोस्तों मैंने दो और नए चैनल बनाए हैं जिस पर मैंने आपके काफी जो मुश्कील सब्जेक्ट हैं उनके इसे को 15 सब्जेक्ट सेलेक्ट करके उनके टिटोरियल और लेक्चर रिकॉर्ड करके वहां पे रखी हैं तो आप 24 आर 7 टीचर ऑनलाइन पर जाके उनको विजिट कर सकते हैं और उनसे फाइदा उठा सकते हैं दूफरा जो चैनल है वो Key to Success है जिसके मैंने आप लोकों की exam की तयारी के हवाले से material अपलोड करना है और इंशाला आपके midterm की date से पहले जो है वो material अपलोड हो जाएगा तो आप इन दोनों चैनल को जरूर विजिट करें और साथ ही subscribe भी करें दोस्तों आज की चो मेरी वी इसकी requirements को देख लेते हैं क्योंकि मैंने आपको हर वीडियो के अंदर के ही बताता हूं कि हमने सबसे पहले अगर requirements को अच्छे से समझ लिया तो फिर जो है उसके solution में हमें कोई problem नहीं होगी success of any project depend on excellent management you are required to identify the name of management activity against the activity description given in the following table and write in the respective column हमने management की कुछ activities के बारे में बताया गया है और ये साथ एक table भी दिया गया है जिसमें हमने वो activities लिखनी है with respect to the description provided in the second column उसमें हमें बताया गया है name of activities हैं इसमें organizing, planning, controlling, monitoring, innovation, staffing, representation और directing ये हमारी management की कुछ activities हैं और साथ ही हमें कुछ जो है और description दी गई है हमने in descriptions के सामने in activities को लगाना है तो दोस्तो हम चलते हैं इसके solution की तरफ और मैं बारी-बारी एक-एक description जो है वो आप लोगों को दिखाता जाऊंगा और साथ ही आपको समझा कर बताता जाऊंगा कि यहां पे कौन सी activity आएगी दोस्तो सक्रीन के उपर आपको table एक नजर आ रहा है जिसमें पहला column जो है वो फिडियो लंबर का है तूफरा column जो है वो description का है और तीफरा name है तो हम पहले column में फिडियो लंबर लिखेंगे description वाले column में हमारी description आएगी और name वाले column के अंदर हमारी उस activity का नाम आएगा जो हमें शुरू के अंदर आठ activities बताई गई है तो पहली जो हमारे पास description है वो है fundamental management function which involve deciding beforehand what is to be done अब दोस्तों यह जो आपको management की activities बताई गई है यह आपका जो book है उसका बिल्कुल पहला page है I think यह दूसरा page है और पहला ही chapter है उसके उपर यह आपको बताई गई है तो वहाँ से बैने जो है देख के इस assignment का solution बनाया अगर आप लोग और व्यादा detail में इन activities को पढ़ना चाहते हो तो आप अपनी book का chapter number जो one है उसको देख लें अब जब बात आती है what is to be done के हमने क्या done करना है या क्या करना है तो वो हमारा planning के अंदर आता है के we are planning something what is to be done के हम plan कर रही होते हैं के हमने क्या करना है इसके बाद दोस्तों दूसरी जो हमारे पास description है वो यह है process of identifying and grouping work to be performed defining and delegating responsibility for the purpose of enabling people work हम जो है इसमें एक process बना रहे हैं जिसमें हम identify कर रहे हैं कि हमने कौन-कौन से काम जह हैं वो perform करने हैं और कौन-कौन बनदा जह है वो कौन-कौन से कौन जह है वो perform करेगा तो थो दोस्तों यह जो activities include होती हैं यह हमारी organizing के अंदर होते हैं वो है select right people for the right job, कि हमने right job के लिए right बंदा जो है वो select करना है, miss fit people should not be indicate, इसमें हमने miss fit जो है वो नहीं indicate करने, तो जब हम लोगों को बर्थी कर रहे होते हैं for the right person, for the right job, for the right time, तो वो हमारा staffing के अंदर आता है, और इसका मतलब जो है लोगों को बर्थी करना है, इसके बाद चौथी जो description है, वो भी आपको सक्रीम के उपर नज़र आ रही है, output are versatile in nature, four kind of direction, guidance and training required, कि output जो है वो वो बरस्टाइल होती है nature में, four kind, direction, guidance and training required, तो ये जो है हमारा monitoring के अंदर आता है, कि हम output को देख रहे होते हैं, और बाकी चीज़ों को देख रहे होते हैं, इसके बाद अगली description है, वो आपको सक्रीम के उपर नज़र आ रही है, ensuring that activities are going according to the plan, कि हमारी फारी activities according to the plan हो रही है, with the budget limit and according to the specification, और हमारी specification के मुताबिक हो रही हैं, तो यह हमारा जो है, वो controlling के अंदर आता है, क्यूंकि इसके मुताबिक हम चीज़ों को compare कर रहे होते हैं, कि what we have to plan and what we are going to do, तो यह हमारा controlling के अंदर आ गया, इसके बाद जो next description है, वो आपको screen के उपर नवर आ रही है, taking appropriate measure to remove all the obstacles, which are affecting the peace and progress of project, तो यह आपका आता है, representation के अंदर, और इसके बाद, सात्मी जो आपकी activity है, वो है introducing new ideas and applying new technology, जब हम new चीज़ों की बात कर रहे हैं, तो इक मीन्स के we are creating something new and innovative, तो यह हमारी innovation के अंदर आता है, इसके बाद, आखरी जो आपकी activity है, आथमी वो है, के आपने requirements के हिसाब से चीज़ों को बनाना है, तो यह हम basically direct कर रहे हैं, उनको लोगों को बता रहे हैं, कि आपने यह यह काम कर रहे हैं, और यह इसकी requirement है, तो दोस्तों, यह थी हमारी assignment, CS615 की software project management की, मुझे उमीद है, आप लगों को idea मिल गया होगा, अगर आपको लगता है, कि कई इसमें activity एक आद उपर नीचे है, तो आप उसको अपने हिसाब से adjust कर लें, दोस्तों, मुझे उमीद है, कि आपको virtual student support services YouTube channel से काफी फाइदा हो रहा है, तो मैं आपको कहूंगा, कि आप 24R7 teachers online, और key to success के उपर जाएं, और वहाँ पर जो material available है, आप उप से भी फाइदा उठाइएं, दोस्तों, मिलते हैं अगली किसी assignment solution के साथ, यह GDB solution के साथ, यह quiz के solution के साथ, उप वकत तक के लिए, मुझे इजावत दीजिए, थैंक्यू वरी मच्छ दोस्तों, अलाहाफीज!